Welcome to all India Guruji. दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ रीजनिंग का एक महत्वपूर्ण टॉपिक कैलेंडर। आपको मैं इस टॉपिक के कंसेप्ट के साथ साथ ट्रिक्स भी बताऊंगा जो आपको आने वाले सभी एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगी। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन पर रेड बटन पर क्लिक करके आप इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और यदि सब्सक्राइब कर लिया है तो बेल बटन पर भी क्लिक कर दीजिएगा, जिससे आपको आगे के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं कैलेंडर। दोस्तों, कैलेंडर में याद रखने योग्य कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। वो ये हैं कि साधारण वर्ष किसे कहते हैं। साधारण वर्ष जो है, साधारण वर्ष होता वो होता है जिसमें चार चार का अपन जब भाग देते हैं तो वो पूर्णतः विभाजित नहीं होता, उसे हम साधारण वर्ष कहते हैं। और जो पूर्णतः विभाजित हो जाता है चार से, उसे हम लीप वर्ष कहते हैं। यहाँ पर nineteen fifty seven, two thousand eleven, two thousand seventeen जो है वो चार से विभाजित नहीं होते पूर्णतः, इसमें कुछ शेष बचता है, इसीलिए ये साधारण वर्ष हैं। और जब हम two thousand, two thousand eight, two thousand twenty इनको जब हम यदि करते हैं अगर चार से विभाजित, तो ये पूर्णतः विभाजित हो जाते हैं, इसीलिए हम इन्हें लीप वर्ष कहते हैं। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि जो शताब्दी साधारण शताब्दी वर्ष है उसमें पहला और आखिरी दिन जो है वो सेम होता है। मान लीजिए पहला दिन यदि सोमवार है तो आप ये मान के चलिए कि इकतीस दिसंबर को भी सोमवार ही होगा, ठीक है। और साधारण शताब्दी वर्ष किसे कहते हैं? तो सबसे पहले शताब्दी वर्ष किसे कहते हैं? शताब्दी वर्ष वो वर्ष होता है जिसके लास्ट में दो जीरो लगे होते हैं, है ना, उसे हम शताब्दी वर्ष कहते हैं। तो शताब्दी वर्ष 1800, 2100, 2300, 2600, इस टाइप के ये शताब्दी वर्ष कहलाते हैं। अब इसमें साधारण और जो लीप शताब्दी वर्ष हैं वो किसे कहेंगे? तो इसमें हम 400 से भाग देंगे। 400 से जिसमें पूर्णतः विभाजित हो जाए, सेम इसके जैसे साधारण वर्ष और लीप वर्ष के जैसे इसमें 4 से देते थे तो यहाँ पे हम 400 से देंगे। तो जो पूर्णतः विभाजित हो जाएगा उसे हम लीप वर्ष कहेंगे, और जो पूर्णतः विभाजित नहीं होगा जिसमें कुछ शेष बचेगा उसे हम साधारण शताब्दी वर्ष कहेंगे, ठीक है। अब साधारण वर्ष में देखते हैं तो साधारण वर्ष में कितने सप्ताह होते हैं? बावन सप्ताह। और कितने दिन बचते हैं? एक दिन। यहाँ पे देखिए आप, साधारण वर्ष में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और लीप वर्ष में तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। तो वो यहाँ पर दिया गया है कि जब साधारण वर्ष है तो उसमें बावन सप्ताह और एक दिन होगा, मतलब कि एक जनवरी 2010 को यदि शुक्रवार है तो हम उसके आगे का एक दिन लेंगे, मतलब कि शनिवार, ठीक है, किसमें? साधारण वर्ष में। और लीप वर्ष में बावन सप्ताह दो दिन होते हैं, तो यहाँ पर दो शेष बचता है। जब दो शेष बचेगा तो एक जुलाई 2010 को यदि शुक्रवार है तो हम इसको दो दिन आगे यानी कि रविवार हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो इस तरीके से इनको निकालते हैं। एक चीज़ आपको बताना भूल गया कि लीप शताब्दी वर्ष, तो इसमें क्या होता है, इसमें ऐसे पहला दिन आखिरी दिन के बराबर होता है। तो लीप शताब्दी वर्ष में पहले दिन और आखिरी दिन में एक अंतर होता है, ठीक है, मतलब एक दिन का अंतर इसमें पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, ये देखिए लीप लीप में दिनों की कुल संख्या तीन सौ छियासठ दिन होती है, क्योंकि फरवरी इसमें उनतीस दिन की होती है, है ना। तो ये लीप वर्ष में उनतीस दिन की फरवरी होती है, इसीलिए इसमें तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। और जो साधारण वर्ष है उसमें अट्ठाईस दिन की होती है, इसलिए ये तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं लीप वर्ष। लीप वर्ष किसे कहते हैं? तो जो वर्ष चार से पूर्ण रूप से विभाजित हो उसे हम लीप वर्ष कहते हैं। यदि कोई वर्ष शताब्दी वर्ष है तो उसे 400 से भाग देंगे। अभी मैंने आपको बताया भी था कि 400 से भाग देंगे। यदि वो पूर्णतः विभाजित हो जाता है तो लीप शताब्दी वर्ष होगा, नहीं तो साधारण शताब्दी वर्ष होगा। नेक्स्ट है, जिसमें आखिरी दो डिजिट शून्य हो उसे हम सेंचुरी वर्ष या शताब्दी वर्ष कहते हैं। तो नेक्स्ट देखेंगे हम कि जो लीप वर्ष है और साधारण वर्ष है उसमें कितने ऑड डे होते हैं, ऑड डे किस तरीके से निकालते हैं ये हम देखेंगे। तो लीप वर्ष में कितने दिन होते हैं? टोटल 366 है ना। तो 366 में कितने ऑड डे होंगे? 2। और साधारण वर्ष में कितने दिन होते हैं? 365, तो ऑड डे कितने होंगे? 1। ये याद रखने योग्य बातें हैं, ठीक है। तो कैसे हम इसको ज्ञात करेंगे, ऑड डे कैसे निकालते हैं? मान लीजिए जैसे 10 डेज़ का ऑड डे निकालना है तो 10 बाय सेवन कर देंगे, total number of day upon seven, तो कितना बचेगा? 3। तो ये 3 जो है ये ऑड डे हुआ। मान लीजिए कि ये अपन को 15 डेज़ का किसी ने बोला ऑड डे निकालिए, तो 15 बाय सेवन इक्वल टू वन बचेगा, ठीक है, इस तरीके से, है ना। मान लीजिए अब जो अपना फरवरी है वो 28 डेज़ का है, तो इसमें कितने ऑड डे होंगे? तो 7 से इसको कट करेंगे तो ये यहाँ कितना बचेगा? 0, है ना। तो शून्य, जीरो डेज़। और अगर यदि 29 का निकालेंगे तो कितना बचेगा? 1, है ना। इसी प्रकार से 30 डेज़ के जो मंथ रहते हैं उसका जब निकालेंगे तो आएगा 1, और 31 डेज़ का जब हम निकालेंगे तो आएगा 2, ठीक है। तो इस तरीके से ये ऑड डे हम फाइंड करते हैं। नेक्स्ट देखते हैं तो टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, किस तरीके के इसमें क्वेश्चन होते हैं। तो इसमें महीनों पर आधारित क्वेश्चन होते हैं, वर्ष पर आधारित क्वेश्चन होते हैं और मिश्रित समस्याओं पर आधारित क्वेश्चन होते हैं एवं मूल कैलेंडर से आधारित क्वेश्चन हम इसमें समझेंगे। इस वीडियो में हम इस चार तरीके के क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं हम। सबसे पहले जो याद रखने योग्य चीज़ है वो यही है कि कोड, है ना, जो महीने हैं उनका कोड याद करना, ये हमारे लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है। तो महीने का कोड किस तरीके से यहाँ पर दिया गया है। तो जनवरी के लिए यहाँ वन दिया गया है, फेब के लिए फोर, मार्च के लिए फोर, अप्रैल के लिए फोर, मई के लिए टू और जून के लिए फाइव, जुलाई के लिए जीरो, अगस्त के लिए थ्री, सितंबर के लिए सिक्स, अक्टूबर के लिए वन और नवंबर के लिए फोर, दिसंबर के लिए सिक्स, है ना। तो ये जो है ये साधारण वर्ष के लिए कोडिंग दी गई है। और लीप वर्ष के लिए जो है जनवरी और फरवरी वर्ष का जीरो और थ्री दिया गया है। तो लीप वर्ष के लिए हम माइनस वन कर देंगे, ठीक है। जो साधारण वर्ष है उससे माइनस वन कर देंगे तो यहाँ पर लीप वर्ष के लिए कोडिंग निकल आएगा। अब इसको याद कैसे किया जा सकता है? तो इसको याद साधारण तरीके से इसी तरीके से किया जा सकता है कि one forty four, zero twenty five, zero thirty six, one forty six. दोस्तों इसको याद करना तो बहुत ज़रूरी है। यदि आप कैलेंडर से रिलेटेड क्वेश्चन सही तरीके से करना चाहते हैं तो महीने का कोड आपको याद होना ही चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं दिन का कोड। तो दिन का कोड जो है हम जानते हैं कि सेवन डेज होते हैं, तो उसी प्रकार से दिन के कोड को यहाँ पर संडे को वन, मंडे को टू, ट्यूसडे को थ्री, थर्सडे को फोर, वेडनेसडे को फाइव, फ्राइडे को सिक्स और सैटरडे को शून्य कोड दिया गया है, ठीक है। इसके बाद आता है शताब्दी वर्ष। शताब्दी वर्ष का जो कोड है वो कुछ इस तरीके से दिया गया है कि 1600 को 6, 1700 के लिए 4, 1800 के लिए 2, 1900 के लिए शून्य और 2000 के लिए 6। तो इसको कैसे याद रख सकते हैं कि ये 642 जीरो फिर 642 आएगा। तो इसके बाद जैसे 2100 के लिए तो क्या आएगा 4, हाँ 2200 के लिए तो क्या आएगा 2, है ना। तो इस तरीके से ये हम निकाल सकते हैं शताब्दी कोड, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ जो कि आपको सभी एग्जाम में बहुत हेल्पफुल साबित होगी। तो ये ट्रिक है कि 1 जनवरी को जो दिन या बार होगा वही 1 अक्टूबर को भी होगा, है ना। तो कैसे इसको फाइंड करेंगे, ये कोड के अनुसार चलेगा। जब समान कोड होंगे तो बार भी समान होंगे, जैसे कि हमने पीछे यहाँ पर देखा कि ये जो कोड है, देखिए यहाँ पर जनवरी का कोड है 1, ठीक है। तो 1 यहाँ पर आगे किसका कोड है, अक्टूबर का। तो जो 1 जनवरी को होगा वही 1 अक्टूबर को होगा। इसी तरीके से हम जैसे मार्च का देख लेते हैं, मार्च का 4 है और यहाँ पर नवंबर का 4 है, तो इन दोनों की तारीख भी सेम होगी, ठीक है। अब देखिए 6, तो जो 15 सितंबर को जो डे होगा वहीं पर 15 दिसंबर को भी ये डे होगा, या कहा जाए तो 1 दिसंबर को जो दिन होगा तो 1 सितंबर को भी वही बार होगा, ठीक है। इस तरीके से हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो ये है, ये है ट्रिक ऑफ द डे. देखा जाए तो ये ट्रिक आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी क्योंकि इसमें क्वेश्चन आते हैं।
आगे देखते हैं सूत्र, किसी भी तिथि का दिन निकालें। तो किसी भी तिथि का दिन हम कैसे निकालेंगे, तो उसके लिए सूत्र दिया गया है, एक फॉर्मूला है जिसमें लास्ट टू और three digit of a year plus year by four plus date plus month code plus century code upon seven. ये जो है ये फॉर्मूला रट लीजिए, क्योंकि हर क्वेश्चन में लगभग ये ये वाला फॉर्मूला तो लगेगा ही। इस फॉर्मूले से हम काफ़ी आसान तरीके से कैलेंडर के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं एग्जाम्पल। तो 26 जनवरी 1950 को कौन सा दिन था, है ना। 26 जनवरी 1950 को कौन सा दिन था, तो हम सॉल्व करेंगे उसी फॉर्मूले से जो अभी हमने देखा था। तो वर्ष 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 बाय फोर, दिनांक, महीने का कोड, शताब्दी कोड और सेवन। तो जो वर्ष है वो 1950 है, तो 50 प्लस यहाँ पर 50 को जब हम 4 से डिवाइड करेंगे तो 12 आएगा, तो 12 प्लस 26 जो है वो तारीख है, है ना। और वन क्या है, अपने महीने का कोड, क्योंकि जनवरी यहाँ पूछा गया है, जनवरी का कोड क्या है वन, है ना। फिर शताब्दी कोड, शताब्दी कोड क्या है 1900 के लिए शताब्दी कोड है शून्य। तो इस तरीके से इनको जब हम ऐड करेंगे तो 89 अपॉन सेवन आएगा, तो कितना बचेगा यहाँ पर फाइव। तो फाइव का डे देखते हैं अपन, वेडनेसडे, तो आंसर होगा वेडनेसडे, ये हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम देखते हैं, यदि पाँच नवंबर को सोमवार है तो उसी वर्ष पाँच मार्च को कौन सा वार या दिन था, है ना। तो ऑप्शन ये है मंगलवार, सोमवार, बुधवार या रविवार। तो यहाँ एक चीज़ देखने के लिए है कि पाँच नवंबर और पाँच मार्च पूछा गया है। अब यहाँ पर अपन देखते हैं अगर ये सॉल्व होता है कोड से तो कोड से करते हैं, नहीं तो फिर इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ देखते हैं नवंबर और मार्च का कोड, नवंबर का है चार और मार्च का है चार। तो दोस्तों बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। तो नवंबर को क्या था, सोमवार, तो अभी हमने बताया था एक ट्रिक आपको, तो उसके हिसाब से नवंबर का तो मार्च को क्या होगा, सोमवार, है ना। तो आंसर होगा सोमवार, क्योंकि इसमें हमने ट्रिक अप्लाई की हुई है, है ना। अब हम देखते हैं और अलग-अलग क्वेश्चन जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं, 18 मार्च 2004 को मंगलवार था, तो 10 मार्च 10 सितंबर 2008 को कौन सा वार होगा, है ना। तो आंसर है हमारे मंगलवार, रविवार, सोमवार या बुधवार, ये ऑप्शंस हैं, इसमें से कोई एक आंसर होगा। तो देखते हैं इसको सॉल्व करके, ठीक है। सॉल्व करेंगे, 18 मार्च 2004 को ट्यूसडे था, तो टेंथ मार्च को क्या था ये हमको गिवन है, ठीक है। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो किस सूत्र से करेंगे, वही जो मैंने अभी आपको बताया था, वर्ष, वर्ष बाय फोर, दिनांक, महीने का कोड, शताब्दी कोड और सेवन, ठीक है, जो कि सब यहाँ पर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। इन्हीं में से हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो जीरो फोर जो क्या था, मंथ, मंथ के दो डिजिट जीरो फोर, फिर वन, है ना। जब जीरो फोर बाय फोर करेंगे तो फोर बाय फोर तो वन आ जाएगा, तो ये वन, डेट क्या है एटीन है, और जो कोड है वो फोर है, किसका, मंथ का, है ना। मार्च का जो कोड है वो फोर है, अपॉन सेवन कर देंगे तो twenty seven by seven six जाएगा। तो सिक्स जो था वो यहाँ पर सन सिक्स जो था वो यहाँ पर फ्राइडे को डिनोट करता है, ये देखिए फ्राइडे को डिनोट कर रहा है, लेकिन अपन को यहाँ ट्यूसडे दिया है, मतलब कि फ्राइडे से कितना तीन कम है ना, तीन दिन पीछे जाएंगे तो ये आएगा अपना ट्यूसडे। तो इसी तरीके से हम टेन सितंबर टू थाउजेंड एट का भी निकालेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, तो यहाँ पर आठ जो है वो किसको डिनोट करता है, ईयर को, है ना। Eight by two, eight by four, तो यहाँ पर आ जाएगा टू, और एटीन जो है वो डेट दी हुई है, और सिक्स जो है वो मंथ कोड है किसका, सितंबर का। सितंबर का मंथ कोड है सिक्स अपॉन सेवन, तो कितना होगा ये थर्टी फोर अपॉन सेवन, तो शेष बचेगा कितना सिक्स। तो सिक्स का क्या क्या कोड है यहाँ पर, वही फ्राइडे, सेम फ्राइडे, ठीक है। तो फ्राइडे और बैक होंगे तीन दिन, तो फिर से ट्यूसडे, तो आंसर क्या होगा मंगलवार, है ना, ट्यूसडे ही इसका आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं, ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस सितंबर को शनिवार है, उसी वर्ष अट्ठाईस अक्टूबर को कौन सा दिन होगा, है ना। तो ऑप्शन है ये बृहस्पतिवार, रविवार, शुक्रवार या सोमवार, है ना। तो सॉल्यूशन देखते हैं, इसको सॉल्व करेंगे, बिल्कुल सिंपल है ये। देखिए सत्ताईस सितंबर से अट्ठाईस सितंबर तक के विषम दिनों की संख्या, तो यहाँ पर ये हम जानते हैं सत्ताईस टू थर्टी, तो थर्टी डेज आएगा अपॉन सेवन। तो मैंने बताया था आपको कि यहाँ पर टू जो है वो शेषफल होगा और यही हमारे विषम दिन होंगे, है ना। तो सत्ताईस सितंबर को यदि शनिवार था तो शनिवार से दो दिन बाद क्या होगा, सोमवार। तो इसमें हमने सीधा सीधा इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है, विषम दिन निकालने के लिए सूत्र हमने यहाँ पर प्रयोग किया है। तो आंसर क्या होगा, सोमवार, है ना। नेक्स्ट देखते हैं, विनोद का जन्मदिन पंद्रह अगस्त को और राखी का जन्मदिन पच्चीस जून को आता है। यदि राखी का जन्मदिन बुधवार को था तो विनोद का जन्मदिन उसी वर्ष कौन सा दिन था, ठीक है। तो ऑप्शन है शुक्रवार, सोमवार, मंगलवार, शनिवार। आपको इस तरीके का क्वेश्चन आएगा, उसको सॉल्व इस तरीके से करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं प्रश्नानुसार राखी का जन्मदिन ट्वेंटी फिफ्थ जून बुधवार को था और विनोद का जो था वो पंद्रह अगस्त को था। तो ट्वेंटी फाइव अगस्त से लेकर पंद्रह अगस्त तक कुल दिनों की कितनी संख्या हो गई, ये हो गई फिफ्टी वन, ठीक है। ट्वेंटी फाइव जून से फिफ्टींथ ऑफ अगस्त तक, है ना। तो पाँच दिन कहाँ पे होगा ये, जून वाले, जून के बाद फिर जुलाई पूरा थर्टी वन, फिर फिफ्टींथ अगस्त तक, तो ट्वेंटी फिफ्टी वन, है ना। फिफ्टी वन बाय सेवन तो टू, तो दो दिन जो शेष बचा उस हिसाब से देखेंगे, यदि पंद्रह अगस्त को शुक्रवार था तो विनोद का जन्म भी शुक्रवार को हुआ, ठीक है, ये इसका आंसर होगा।
तो यहाँ पर दो शेष बसा, ठीक है। दो शेष जब बसा तो यहाँ पर क्या आएगा, पंद्रह अगस्त को शुक्रवार था, क्योंकि यहाँ पर बुधवार था, बुधवार के दो दिन बाद पे शुक्रवार होगा, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, शुक्रवार। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी महीने का तीसरा दिन मंगलवार हो तो उस महीने का पच्चीसवां दिन कौन सा होगा? ऑप्शन है ये, मंगलवार, सोमवार, बुधवार या रविवार, है ना। सॉल्व करेंगे इसको, हम देखते हैं। प्रश्नानुसार क्या दिया है कि तीसरा दिन मंगलवार है, तो पच्चीसवां दिन क्या होगा, तो 25 माइनस थ्री कर देंगे तो 22 आ जाएगा। तो विषम दिनों की संख्या कितनी आएगी, वन, क्योंकि 22 अपॉन सेवन, तो यहाँ पर एक शेष बचेगा। तो मंगलवार में एक दिन जोड़ देंगे तो बुधवार आ जाएगा, इसलिए हमारा 25 डे जो है वो बुधवार होगा। तो आंसर क्या होगा, बुधवार। ये थे कैलेंडर से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो कि मैंने आज आपको बताए, ठीक है। आगे भी हम इस तरीके के रीजनिंग के वीडियो लेकर आते रहेंगे। आपको यदि मेरा ये प्रयास पसंद आ रहा हो तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। थैंक यू, जय हिंद।